तो क्या हाल है दोस्तों, आगे हम एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो लेके। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्नैपचैट के अकाउंट के बारे में। स्नैपचैट के अकाउंट के अंदर प्रॉब्लम आ रही है, आप लॉगिन कर रहे हो, लॉगिन नहीं हो पा रहा है, कुछ प्रॉब्लम हो गई थी, आपने कोई प्राइवेसी पॉलिसी का जो है कि आपने उल्लंघन किया होगा, जो टर्म्स एंड कंडीशन होती है उनका आपने पालन नहीं किया होगा, कोई ऐसी चीज़ आपने सेंड कर दी होगी किसी के पास, या फिर आपके पास कोई ना कोई ऐसी चीज़ें आई जो कि जिसकी वजह से आपका अकाउंट जो है कि डिसेबल हो चुका है। और जैसे ही आप अपने स्नैपचैट के एप्लीकेशन में जाते हो, अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन करने की कोशिश करते हो, वहाँ पे एक नीचे की साइड नोटिस आ जाता है, due to repeated failed attempt और और other usually activity your access to Snapchat is temporarily disable. ये कुछ इस प्रकार से नीचे की साइड नोटिफिकेशन आ रहा है। भाई मेरे पास आया है, अभी मेरे पास ही बैठा है, देख रहा है क्या कुछ चल रहा है, टेंशन में बैठा है बिल्कुल। जैसे ही मैंने ये प्रॉब्लम सॉल्व करनी चाहिए और मैंने सबसे पहले जो है कि वीडियो रिकॉर्ड कर ली, जैसे ही ये प्रॉब्लम सॉल्व हुई मैं ये वीडियो जो है कि यूट्यूब पे डाल रहा हूँ ताकि आपकी भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो ये मैंने कैसे किया है इस वीडियो में आपको कंप्लीट बता दूंगा। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन कॉल पे सेट कर लो ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ आपके पास आती रहे। तो गाइज़ ये तो हो चुका है हमारा मेथड क्लियर कि आप एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि एप्लीकेशन में तो वही प्रॉब्लम आ रही है, उसके अंदर तो आप कुछ कर नहीं पाओगे, कोई ऑप्शन नहीं है। आपने मेल वगैरह डाल के सब कुछ ट्राई कर लिया है लेकिन फिर भी नहीं हुआ है। आप क्रोम ब्राउज़र ओपन करो और क्रोम ब्राउज़र ओपन करते टाइम आपको सर्च करना है स्नैपचैट लॉगिन। और एक चीज़ भी मैं पहले ही बोल देता हूँ, जिनका अकाउंट टेम्परेरी डिसेबल हुआ है, जिनका परमानेंटली डिसेबल नहीं हुआ है, टेम्परेरी डिसेबल हुआ है, वो ये वीडियो देख सकते हो। अगर परमानेंटली है तो उसके लिए भाई अलग से मेथड है या फिर नहीं है वो बाद में देखना पड़ेगा, लेकिन टेम्परेरी डिसेबल है तो आप ये वीडियो कंप्लीट देख सकते हो। तो अभी हम स्टार्ट कर लेते हैं। आपने क्रोम ब्राउज़र पे आके स्नैपचैट जो है कि वेबसाइट ओपन कर ली है और लॉगिन पेज आपके सामने आ चुका है। आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल लेना है। जिस अकाउंट को आपको फिक्स करना है वो यूज़र नेम डालना है और पासवर्ड आपको डालना है। तो यहाँ पे मैं फटाफट से वीडियो को पॉज करके जो है कि डाल देता हूँ डिटेल और यहाँ पे आपको लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ पे ये जो मैंने ओपन किया है ना, इसके अंदर आपका अकाउंट तो वैसे तो लॉगिन नहीं होगा, कुछ आपकी जो आपकी पोस्ट वगैरह है वो यहाँ पे शो नहीं कर रही है, लेकिन यहाँ पे एक अलग चीज़ मुझे दिखी है, जो मैंने मेथड यूज़ किया है वही मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे आपको एक इंटरेस्टिंग सी चीज़ देखने को मिल जाएगी जिससे आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैंने लॉगिन किया और नीचे ही आपको अनलॉक my account का ऑप्शन मिल जाता है। बहुत बड़ी चीज़ है। यहाँ पे आपको अनलॉक पे क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप अनलॉक पे क्लिक करोगे तो आपके सामने आएगा ईमेल आईडी का ऑप्शन या फिर मोबाइल नंबर का ऑप्शन। आपको आपके अकाउंट में जो भी ईमेल या फिर मोबाइल नंबर आपने डाल के रखा है वो यहाँ पे आपको डालना है। और उसके बाद यहाँ पे आपके पास ईमेल पे या तो ईमेल पे आ जाएगा लिंक, वहाँ से आप डायरेक्टली वेबसाइट ओपन कर पाओगे, या फिर यहीं पे आपको ओटीपी डालने का ऑप्शन आ जाएगा और वो आपको ओटीपी डालते ही आपके सामने आ जाएगा सक्सेस। एक अच्छा सा प्यारा सा यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन नीचे की साइड देखने को मिल जाता है, we have unlocked your account, it's Golu zero seven, ये यूज़र नेम है जिस भाई का मैं अनलॉक कर रहा हूँ।
Thanks you for your patience, ठीक है, ये नोटिफिकेशन आपके सामने आ जाएगा। अब यहाँ से तो ये अनलॉक हो चुका है, अब आप एप्लीकेशन में लॉगिन करोगे तब पता चलेगा आपको। यहाँ पे एक प्रॉब्लम आ रही है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे मैं जिस टाइम अभी लॉगिन कर रहा हूँ, जिस फ़ोन में, ये पहले भी इसी फ़ोन में चलती थी और अभी भी मैं इसके अंदर लॉगिन कर रहा हूँ, तो ये लॉगिन नहीं हो रहा है, वही नोटिफिकेशन आ रहा है। तो आप एक दूसरे फ़ोन में ट्राई कर सकते हो। दूसरे फ़ोन में मैंने लॉगिन किया, ईज़िली हो गया। जिस बाइक का मैंने रिकवर किया है, जिस बाइक की ये प्रॉब्लम मैंने फिक्स की है, ये यूज़र ने मैं बता रहा हूँ, स्नैपचैट पे आप जाके इसके साथ जो है कि बात कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पूछ सकते हो कैसे किया है कैसे नहीं किया है, बता देगा किसने किया है। ये भी प्रॉब्लम आपको जो है कि जल्द ही बता दूंगा, आपको कमेंट में ही बता दूंगा कि जो पहले जिस फ़ोन में आप चला रहे थे उसमें अगर नहीं चला है, वही नोटिफिकेशन आ रही है, तो आप कैसे उसी फ़ोन में चला पाओगे, वो भी मैं आपको कमेंट में ही बता दूंगा। पहले यहाँ से आपको अनलॉक करके दूसरे फ़ोन में चला के देख लेना है। अगर दूसरे फ़ोन में चल जाता है आपके लिए बहुत एक पॉजिटिव पॉइंट मिल जाता है और आप ईज़िली अपना अकाउंट चला सकते हो। आपका पर्सनल कोई डेटा है रह गया था इसके अंदर, बहुत ज़्यादा परेशान थे मेल्स वगैरह भेज के और नहीं हो रहा था, ये मेथड मैंने यूज़ किया है, ईज़िली दूसरे फ़ोन में चल चुका है। आप भी ये मेथड यूज़ करके जो है कि अपना अकाउंट फिर से लॉगिन कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।